Hi friends, welcome to Target JSSC. तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं झारखंड करंट अफेयर भाग तीन। इसके पहले दो वीडियो अपलोड कर दिए गए हैं, अगर आप नहीं देखें तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जा कर के उन वीडियोज को ज़रूर एक बार देख लें। तो ये जो है आपका झारखंड करंट अफेयर झारखंड के CGL परीक्षा के साथ साथ आने वाले झारखंड के किसी भी एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहने वाला है। तो पूरा वीडियो देखिएगा और बिना स्किप के देखिएगा, ताकि यहाँ पर आप सारे प्रश्नों को देख सकें, समझ सकें। तो यहाँ पर देखिए जो हमारा पहला प्रश्न है, हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार राज्य सरकार ने चार सालों में सिंचाई क्षमता की दर को कितना प्रतिशत बढ़ाया है? चार सालों में सिंचाई क्षमता को बढ़ाने की बात की गई है, कितना बढ़ाया ये आपको बताना है। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा आपका पाँच प्रतिशत है ना। कितना? पाँच प्रतिशत चार सालों में बढ़ाया गया है। अच्छा, ये चार सालों में बढ़ाया गया, इसके पहले कितना था झारखंड में सिंचाई क्षमता? तो आपका सोलह प्रतिशत था चार साल पहले, है ना। और पाँच प्रतिशत बढ़ा करके अभी जो है फिलहाल इक्कीस प्रतिशत कर दिया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वृहद सिंचाई योजना के तहत 2020 तक सिंचाई सुविधा के क्षेत्रों में, है ना, यहाँ पर कितने होगा, कि, क्या होगा, यहाँ पर कितने क्षेत्रों में पहुँचाने का लक्ष्य रखा गया है। मतलब वृहद सिंचाई योजना के तहत जो है 2020 में 20 तक सिंचाई कितने क्षेत्रों में पहुँचाने का लक्ष्य रखा है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका दो लाख पचहत्तर हजार किलोमीटर में। कितना? दो लाख पचहत्तर हजार किलोमीटर एरिया में सिंचाई की सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी वृहद सिंचाई योजना के तहत। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर थर्ड नंबर काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो पूरा वीडियो देखना है आपको। देखिए हाल ही में वर्ल्ड ट्रेड सेंटर, क्या देखिए हाल ही में वर्ल्ड ट्रेड सेंटर झारखंड के किस जिले में मनाने की, है ना, बनाने की बात कही गई है ना। तो कहाँ पर वर्ल्ड ट्रेड सेंटर झारखंड में बनाने की बात कही गई है? तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? थ्री का आपका सही उत्तर हो जाएगा रांची, है ना। रांची में ये बनाया जाने वाला है। अच्छा, ये रांची में बनाया जाने वाला है, इसकी लागत कितनी है? तो इसकी लागत चालीस करोड़ है ना, चालीस करोड़ इसकी लागत है और तकरीबन दस एकड़ की ज़मीन में ये बनाया जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देख सकते हैं, फोर नंबर। फोर नंबर क्या देखिए, वर्तमान में प्रसिद्ध क्रिकेटर है ना, वर्तमान में प्रसिद्ध क्रिकेटर महेंद्र सिंह धोनी देश के किस सेना में कार्यरत हैं? तो यहाँ पर महेंद्र सिंह धोनी को शायद ही कोई होगा जो नहीं जानते होंगे। तो यहाँ पर ये जो है किस सेना में कार्यरत है ये आपको बताना है। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? चार का आपका टेरिटोरियल आर्मी, है ना, टेरिटोरियल आर्मी बिल्कुल आपका सही उत्तर है, जो आपका है ना थल सेना के अंतर्गत आता है। और यहाँ पर देखिए ये जो है टेरिटोरियल आर्मी के पैराशूट रेजिमेंट के लेफ्टिनेंट कर्नल हैं। क्या हैं? तो टेरिटोरियल आर्मी के पैराशूट रेजिमेंट में लेफ्टिनेंट कर्नल हैं, ये आपको याद रखना है। और इनसे जो है बहुत बार क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, इनको पद्मश्री सम्मान कब मिला, पद्म भूषण पुरस्कार कब मिला, है ना, तो ये सारे चीज़ आपको आने चाहिए। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार इनको कब मिला, तो इनके लिए हमने एक स्पेशल वीडियो भी बनाया है, तो अगर आप नहीं देखें तो एक बार ज़रूर देख लें। तो यहाँ पर देखिए question number five, question number five क्या देखिए, और महेंद्र सिंह धोनी जी अभी तक जो हैं तकरीबन 350 वनडे, है ना, 350 वनडे मैच खेले हैं और 2014 है ना, 2014 के टेस्ट से है ना इन्होंने संन्यास ले लिया है ना, उनके बाद जो है ये टेस्ट कभी भी नहीं खेले हैं। यहाँ पर देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव जो हमारा है, राज्य में कृषि आशीर्वाद योजना का उद्घाटन हाल ही में किसने किया है? देखिए राज्य में कृषि आशीर्वाद योजना का उद्घाटन किसने किया है, तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा ये आपको बताना है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका पीएम नरेंद्र मोदी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा जो है कृषि आशीर्वाद योजना का उद्घाटन झारखंड के रांची डिस्ट्रिक्ट से किया गया है। और इस योजना के तहत जो है तकरीबन है ना 35 लाख किसानों को जोड़ने का लक्ष्य रखा गया है और 3500 करोड़ रुपया का आवंटन है ना, कितना, पैंतीस सौ करोड़, पैंतीस सौ करोड़ रुपया का आवंटन इस योजना में किया गया है। इस योजना के तहत किसानों को प्रति एकड़ है ना, प्रति एकड़ पाँच हज़ार, कितना, प्रति एकड़ जो है पाँच हज़ार रुपये दिए जाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं, सिक्स नंबर, डेंगू रोधी माह हाल ही में किस महीने को चुना गया है? देखिए डेंगू रोधी, डेंगू एक खतरनाक बीमारी आप सभी जानते हैं, तो इसको जो है स्पेशली जो है एक महीना चुना गया है झारखंड सरकार के द्वारा। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? सिक्स का आपका डी ऑप्शन जुलाई बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और देखिए इसके लिए, इस बीमारी के इंफॉर्मेशन के लिए, सूचना के लिए कह सकते हैं तो एक हेल्पलाइन नंबर भी जारी किया गया है। तो हेल्पलाइन नंबर क्या है? 104 है। याद रखना है ये सारी चीज़।
वीडियो अगर आपको पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक कर दें और दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही साथ अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe जरूर कर लें और बेल आइकन पर जरूर प्रेस करें, जिससे कि हमारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको आसानी से प्राप्त हो सके। तो यहाँ पर देखिए, चंद्रयान टू अभियान में झारखंड के कौन इनमें से शामिल हैं। देखिए, झारखंड के कौन इनमें से शामिल है चंद्रयान टू में, तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा ये आपको बताना है। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, है ना, इसका सही उत्तर हो जाएगा Sohan Kumar Yadav. Option number B आपका बिल्कुल सही उत्तर है। अच्छा, ये रहने वाले कहाँ के झारखंड में? तो ये खूंटी जिले के रहने वाले हैं, तोरपा, है ना, तोरपा इनका गांव का नाम है और खूंटी, है ना, खूंटी, खूंटी डिस्ट्रिक्ट के रहने वाले हैं। इनसे जो है आपको याद रखना चंद्रयान टू के बारे में, जो कि काफ़ी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है कि इनमें दो महिलाओं ने अपना बहुत अच्छा भूमिका निभाया है। तो उनका नाम आपको मैं बता दे रहा हूँ, एक रितु करिधल थी, है ना, महिला, और दूसरा जो था आपका एम विनीता। इन दोनों महिलाओं को चंद्रयान टू में शामिल किया गया था, है ना। और बाकी जो रह गए आपके यहाँ पर 22 जुलाई 2019 को ये लॉन्च किया गया था मार्क थ्री के द्वारा, है ना। सैटेलाइट्स आप सभी जानते होंगे, इस पर का, काफ़ी सारे क्वेश्चन बने थे, तो आप उनको एक बार ज़रूर देख लें। तो यहाँ पर देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट, जुलाई 2019 मानसून सत्र में कितने राशि का अनुपूरक बजट पेश किया गया? देखिए, जुलाई 2019 मानसून सत्र में कितने राशि का अनुपूरक बजट पेश किया गया है? तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा आपका तीन हजार नौ सौ आठ दशमलव छः तीन करोड़, है ना। यही आपका बिल्कुल सही उत्तर है, ऑप्शन नंबर बी। अच्छा, यहाँ पर देखिए ये तीन सौ सत्तर पॉइंट सिक्स फोर करोड़ दिया गया है ना, ये किसके लिए आवंटन किया गया था? तो ये जो है आपका तीन सौ सत्तर, तीन सौ सत्तर जो था आपका ये बिजली विभाग के लिए आवंटित किया गया था, है ना। ये आपका बिजली, बिजली विभाग के लिए अनुपूरक बजट में डाला गया था, पेश किया गया था बिजली के लिए। और यहाँ पर जो आपका है तीन सौ बत्तीस पॉइंट टू टू करोड़, है ना, ऑप्शन नंबर सी आप देख सकते हैं ये वाला, ये आपका मंत्रिमंडल निर्वाचन के लिए किया गया था। और पंचायती राज विभाग के लिए आठ सौ पचहत्तर पॉइंट छः दो करोड़, है ना, पंचायती, पंचायती राज के लिए। तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखने हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर नाइन आप देख सकते हैं, झारखंड के तकनीकी कॉलेज डिग्री और डिप्लोमा, है ना, किसमें किसमें, डिग्री और डिप्लोमा में आर्थिक रूप से पिछड़े लोगों के लिए कितने प्रतिशत सीटों पर आरक्षण देने की बात कही गई है? तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा यही आपको बताना है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका कितना, दस परसेंट। कितना, दस परसेंट इसका बिल्कुल सही जवाब है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन, अंडर नाइनटीन भारतीय क्रिकेट टीम में झारखंड के किन दो खिलाड़ियों का चयन किया गया है? अंडर नाइनटीन भारतीय क्रिकेट टीम में, है ना। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा आपका, सुशांत और पंकज, है ना, सुशांत और पंकज, ऑप्शन नंबर बी जो दिया गया ऑप्शन, यही आपका सही उत्तर है। देखिए यहाँ पर सुशांत, सुशांत जो है ये आपके बाएं हाथ के हैं ना, ये आपके बाएं हाथ के गेंदबाज है ना, बॉलर हैं, बॉलर हैं। और ये जो आपके पंकज हैं, पंकज जो हैं ये स्पिनर हैं, क्या है, स्पिनर हैं। तो इन दोनों के बारे में आपको जानकारी प्राप्त होनी चाहिए। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर जो कि क्वेश्चन नंबर इलेवन है, ग्यारह है, हाल ही में आदिवासी दिवस कब मनाया गया है? तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा नौ अगस्त को, है ना, नौ अगस्त को रांची में, है ना, नौ अगस्त को रांची में हाल ही में आदिवासी दिवस मनाया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं, क्वेश्चन नंबर बारह, क्वेश्चन नंबर बारह देखते हैं क्या है। क्वेश्चन नंबर बारह, झारखंड के सांसदों विधायकों के विरुद्ध आपराधिक मामले व निष्पादन के लिए कहां पर न्यायालय की व्यवस्था की गई है? जितने भी झारखंड में सांसद या फिर विधायक होते हैं उनके खिलाफ जो है आपराधिक मामले दर्ज कराने के लिए एक न्यायालय बनाई गई है। तो ये कहाँ पर बनाई गई है यही आपको बताने हैं। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा आपका, रांची और धनबाद। कहाँ पर? ऑप्शन नंबर बी रांची और धनबाद में, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, तेरह नंबर, मोबाइल पर दस मिनट पूर्व वज्रपात की घटना की सूचना किस विभाग द्वारा लोगों तक पहुंचाया जाएगा? देखिए बहुत बार जो वज्रपात होते हैं उनसे काफ़ी लोग मारे भी जाते हैं, घायल होते हैं, तो इनकी सुरक्षा के लिए मौसम विभाग है ना, तो यहाँ पर झारखंड का कौन सा मौसम विभाग है जिन्होंने 10 मिनट पूर्व वज्रपात की घटना की सूचना देने का लक्ष्य रखा है?
घोषित किया है इस बात को? तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा आपका? सही उत्तर क्या हो जाएगा यही आपको बताना है। इसका सही उत्तर हो जाएगा झारखंड स्पेस एप्लीकेशन सेंटर, है ना। ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही जवाब है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फोर्टीन आप देख सकते हैं, झारखंड के किस मंदिर में ऑनलाइन दर्शन को चढ़ावा की सुविधा हाल ही में उपलब्ध कराई गई है? देखिए ऑनलाइन चढ़ावे भी चढ़ा सकते हैं मंदिरों में। ये सुविधा हाल ही में आपकी झारखंड के पहाड़ी मंदिर में, है ना, कहाँ पर? झारखंड के पहाड़ी मंदिर में ये सुविधा उपलब्ध कराई गई है। साथ ही साथ आप ऑनलाइन दर्शन भी कर पाइएगा यहाँ का, है ना। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है। चलिए लास्ट क्वेश्चन है वीडियो का। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, हाल ही में एच ई सी ने किस सेना के लिए बम सेल का निर्माण किया है? तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा आपका? थल सेना बिल्कुल आपका सही उत्तर है, थल सेना यही आपका सही उत्तर है। अच्छा, एच ई सी की बात आई है तो इसका फुल फॉर्म सबसे पहले जो एग्जाम में पूछा जाता है, इसका फुल फॉर्म होता है हैवी इंजीनियरिंग कॉरपोरेशन। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो रांची में। कहाँ पर? रांची में इसका हेडक्वार्टर है। और इसकी स्थापना कब हुई थी, है ना, इसको एस्टेब्लिश कब किया गया था? तो उन्नीस सौ अंठावन में, है ना। इसको उन्नीस सौ अंठावन में द्वितीय पंचवर्षीय योजना के बीच दौरान जो है इसका यहाँ पर स्थापना किया गया था। तो अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को निश्चित ही Subscribe करें और बेल आइकन पे प्रेस करें ताकि आप हमारे वीडियोस के अपडेट पाते रहें। पूरा वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।